Hello everyone, welcome to Pick Up Maths. Myself Arushi Chatna. इस वीडियो में हम क्लास नाइन के chapter number 13 Surface Areas and Volumes के Exercise 13.2 के Question नंबर 10 को सॉल्व करेंगे। Question is, in figure you see the frame of a lampshade, it is to be covered with a decorative cloth. तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक फिगर गिवन है जो कि लैम्प शेड का फ्रेम का फिगर है। अब इस लैम्प शेड के फ्रेम को हमें डेकोरेटिव क्लॉथ से कवर करना है। The frame has a base diameter of 20 centimeter and height of 30 centimeter. तो ये जो फ्रेम है उसका डायमीटर गिवन है 20 सेंटीमीटर और हाइट गिवन है 30 centimetre. A margin of 2.5 centimeter is to be given for folding it over the top and bottom of the frame. तो स्टूडेंट्स, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, फ्रेम को कपड़े से कवर कर रहे हैं, कवर करने के बाद ऊपर की तरफ कपड़े को मोड़ना पड़ेगा, तो इसीलिए अप साइड में 2.5 सेंटीमीटर मार्जिन गिवन है। वैसे ही नीचे की तरफ भी कपड़े को अंदर की तरफ मोड़ना पड़ेगा, तो यहाँ पे भी 2.5 सेंटीमीटर हमें कपड़े का एक्स्ट्रा मार्जिन गिवन है। Find how much cloth is required for covering the lamp shade. तो हमें ये फाइंड आउट करना है कि जो हम कपड़ा यूज़ कर रहे हैं उसको डेकोरेट करने के लिए वो कितना हमें रिक्वायर्ड होगा। स्टूडेंट्स ध्यान रखिएगा, क्या है, हम लैम्प शेड को कवर कर रहे हैं तो हम इसका कर्व सरफेस एरिया को कवर कर रहे हैं, तो यहाँ पे curve surface area of cylinder का फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं गिवन क्या क्या है। गिवन है डायमीटर 20 सेंटीमीटर और height of frame, height of frame given है 30 सेंटीमीटर। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, क्लॉथ रिक्वायर्ड। तो क्लॉथ रिक्वायर्ड हो जाएगा कर्व सरफेस एरिया, क्योंकि हम इसके कर्व सरफेस एरिया को क्लॉथ से कवर कर रहे हैं। तो कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या है students, curve surface area of cylinder, क्योंकि सिलेंडर शेप का कर्व सरफेस ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला है टू पाई आर एच। तो टू पाई का वैल्यू हो गया twenty two by seven, then R. Students यहाँ पे डायमीटर गिवन है तो हम उससे रेडियस निकाल सकते हैं, डायमीटर का हाफ हो जाता है रेडियस, दैट मीन्स 20 का हाफ हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। तो ये आर का वैल्यू हम पुट कर देते हैं 10। देन एच। अब स्टूडेंट्स देखिए, लैब फ्रेम का हाइट तो 30 सेंटीमीटर है, लेकिन हमको, हम क्या कर रहे हैं, क्लॉथ फाइंड कर रहे हैं, तो क्लॉथ का हाइट क्या हो जाएगा, क्योंकि 2.5 सेंटीमीटर अपसाइड भी एक्स्ट्रा गिवन है, 2.5 सेंटीमीटर बॉटम भी एक्स्ट्रा गिवन है, तो यहाँ पे हाइट हमें लेना होगा 30 प्लस 2.5 प्लस 2.5, दैट मीन्स हो जाएगा 35 सेंटीमीटर। तो इस हाइट को हम यहाँ पे पुट करेंगे, तो 35 मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए 7 मल्टीप्लाई 5 होता है 35, राइट। अब देखिए 2 मल्टीप्लाई 5 हो जाएगा 10, 10 multiply 10 is 100, 100 multiply 22 is 2200, तो 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर यानी 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमको इस फ्रेम को डेकोरेट करने के लिए क्लॉथ कितना लग रहा है, क्लॉथ लग रहा है 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर यानी 2200 centimetre square. This is your answer. In the next video we will solve question number 11 of the same exercise. Till then be safe and goodbye.